नमस्कार दोस्तों, तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में आप सभी के लिए भारत की प्रमुख नदियाँ, उनके उद्गम स्थल व उनके संगम यानी कि उनके मिलने का स्थान या यूँ कहूँ कि उनके गिरने का स्थान, लंबाई और उनकी खास बातें। दोस्तों इन सारी चीज़ों को हम एक ही वीडियो में कवर करने वाले हैं, ठीक है। नदी कौन सी जगह से उद्गम होती है यानी उत्पन्न होती है, ठीक है, कहाँ पर उसका संगम है, किस में जाकर मिलती है या फिर कहाँ पर वो गिरती है, लंबाई कितनी है और उसकी खास बातें जो भी होंगी दोस्तों आप सभी को नदी के हिसाब से प्रोवाइड कर दी जाएंगी। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं तीस प्लस इम्पोर्टेंट नदियों को। इसी प्रकार से दोस्तों अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए तो बोल दीजिएगा कमेंट करके, आप सभी को ये पीडीएफ भी उपलब्ध करा दी जाएगी। दोस्तों रोज़ाना सुबह आप सभी को एक वीडियो ऐसी ही ट्रिक से संबंधित आप सभी को दे दी जाती है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और दोस्तों आप सभी को टेस्ट भी दिए जाते हैं जीके, कंप्यूटर और सुबह करंट अफेयर्स आप सभी को पढ़ाई जाती है साढ़े छः बजे लाइव, तो आप उसे भी देखना बिल्कुल मत भूलिएगा। सबसे पहली नदी है दोस्तों गंगा, और गंगा नदी का उद्गम है गंगोत्री हिमनद, ठीक है। गंगा का उद्गम गंगोत्री हिमनद के पास है गोमुख हिमानी, ठीक है। और ये जो दोस्तों उद्गम है इसका, यह समुद्र तल से करीब उनतालीस सौ मीटर की ऊंचाई पर है। तो गंगा का गोमुख हिमानी या जो गंगा का है दोस्तों उद्गम है वो गंगोत्री के पास गोमुख हिमनद से है, ठीक है। तो गंगा गोमुख आपको थोड़ा इस टाइप से जोड़कर याद रख लेना है। और गिरती कहाँ पर है? बंगाल की खाड़ी में गंगा गिरती है जाकर। देखिए यहाँ से एक बड़ी चीज़ आपसे पूछ सकता है कि भारत में गंगा की लंबाई कितनी है, तो पच्चीस पच्चीस यानी पच्चीस सौ पच्चीस किलोमीटर है। और आप इसके बारे में दोस्तों खास बातें याद रखिए। गंगा असल में दोस्तों अलकनंदा और भागीरथी का सम्मिलित नाम है, ठीक है। अलकनंदा और भागीरथी देवप्रयाग में मिलकर मुख्य धारा गंगा का निर्माण करती हैं, ठीक है। तो आपसे ये भी पूछ सकता है कि गंगा का निर्माण कौन सी दो धारा मिलकर करती है, तो अलकनंदा और भागीरथी। कहाँ मिलती है? देवप्रयाग में। और किसका निर्माण करती है? गंगा का। अगला पॉइंट देखिए, गंगा की प्रमुख सहायक नदियां कौन-कौन सी हैं? यमुना सबसे बड़ी सहायक नदी है गंगा की, गंडक, घाघरा, कोसी, ये सभी दोस्तों गंगा की सहायक नदियां हैं। बंगाल की खाड़ी में मिलने से पहले गंगा नदी उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार और पश्चिम बंगाल राज्यों से होकर गुजरती है। और भारत में कुल कितनी? पच्चीस सौ पच्चीस किलोमीटर की लंबाई तक दोस्तों गंगा फैली हुई है। तो ट्रिक्स आप बस आपको यही याद रखना था कि गंगा उद्गम कहाँ पर है? गंगोत्री हिमनद के पास गोमुख हिमानी से या गोमुख हिमनद से, ठीक है। तो गोमुख यानी कि गाय का मुख और ये यहाँ पर दोस्तों गंगा, ठीक है। तो गोमुख और ये यहाँ पर गो गो पकड़ लेना है आपको, इस ट्रिक से आप बहुत ही आसानी के साथ में याद रख पाएंगे, ठीक है। और वैसे भी जो गोमुख यानी जो गाय का मुख है वो कैसा होता है? बिल्कुल भाई गंगा की तरह ही होता है, ठीक है। तो आप इस टाइप से भी इसे याद रख सकते हैं। अगला है दोस्तों सतलज, और ये है सतलज नदी का उद्गम तिब्बत में मानसरोवर झील के पास, ठीक है। राकस ताल से दोस्तों उत्पन्न होती है सतलज, ठीक है। तो सतलज नदी का उद्गम कहाँ से है? सतलज नदी का उद्गम है दोस्तों मानसरोवर झील के पास राकस ताल से उत्पन्न होती है। और ये समुद्र तल से इसकी ऊंचाई कितनी है लगभग? तो 4555 मीटर समुद्र तल से इसकी ऊंचाई है। और इसका दोस्तों जो मिलान है, संगम है, वो कहाँ पर है? चिनाब नदी में जाकर ये मिल जाती है, ठीक है। देखिए सतलज और कहाँ पर है? मानसरोवर। देखिए सतलज, लज यानी लाज। अब भाई किसी के लाज होगी, ठीक है, तो वो किसी का मान क्या रखेगा? सतलज बिल्कुल उसे लजा देगा, ठीक है। तो कहाँ पर? मानसरोवर झील के पास राकस ताल से, ठीक है। तो ऐसा व्यक्ति देखिए जिसके सतलज, जिसके लाज नहीं होगी, वो किसी का मान क्या रखेगा? राक्षस होता है वो तो, ठीक है, राक्षस का स्वरूप होता है। थोड़ा इस टाइप से आप याद रख सकते हैं, ठीक है भाई। राकस ताल से ये उत्पन्न होती है। तो कुल भारत में लंबाई कितनी है लगभग इसकी? कुल 1500 किलोमीटर है भारत में। देखिए कुल जो है, कुल लंबाई कितनी है इसकी, तो वो है 1500 किलोमीटर, लेकिन भारत में 1050 किलोमीटर इसकी लंबाई है। कहने का मतलब ये भारत से बाहर भी नदी बहती है, ठीक है, लेकिन भारत में 1050 किलोमीटर ये बहती है। अब इसके बारे में थोड़ा जानकारी ले लीजिए। ये दोस्तों शिवलिक यानी जो शिवालिक पर्वत है, इस श्रृंखला से होकर पंजाब में प्रवेश करती है और चेनाब नदी में मिल जाती है। लुधियाना और फिरोजपुर सतलज के तटों पर स्थित हैं। तो आपसे पूछ सकता है सतलज के तटों पर कौन-कौन से स्थित हैं? लुधियाना और फिरोजपुर। तो आप फिर से एक बार ट्रिक पर चलते हैं। सतलज यानी कि लज यानी कि लाज। देखिए जिसकी लाज शर्म नहीं होगी वो किसी का मान यानी मान सरोवर मान क्या रखेगा। और ऐसे लोग दोस्तों किसके यानी राक्षस यानी राक्षस के समान होते हैं बिल्कुल। तो थोड़ा इस टाइप से आपको याद रख लेना है। अगला दोस्तों यहाँ पर देखिए सिंधु या इंडस, बहुत ही तगड़ी नदी है ये, ठीक है। देखिए भारत की भी बात कर रहे हैं और भारत से बाहर जिनका उद्गम है उनकी भी बात कर रहे हैं हम आज की इस वीडियो में। देखिए सिंधु या इंडस, ठीक है, अंग्रेजी में इसे इंडस कहते हैं, और इसका उद्गम है दोस्तों तिब्बत में मानसरोवर झील के पास। और क्या नाम है दोस्तों? सानो खियाबाब हिमनद से, ठीक है, सानो ख्याबाब हिमनद से उत्पन्न होती है सिंधु नदी। और मिलान कहाँ पर दोस्तों इनका? अरब सागर में जाकर ये गिरती है। कुल लंबाई 2880 किलोमीटर है इसकी और भारत में 1114 किलोमीटर तक ये बहती है। देखिए दोस्तों सिंधु की सहायक नदियाँ कौन कौन सी हैं? सतलज, चिनाब, रावी, व्यास और झेलम। देखिए हिमालय से निकलने वाली सिंधु नदी, ठीक है, बहकर पाकिस्तान चली जाती है। भारत और पाकिस्तान के बीच हुए एक करार के अनुसंधान, ठीक है, सॉरी, करार के अनुसार सिंधु, झेलम और चिनाब का केवल 20% पानी ही भारत इस्तेमाल कर सकता है। तो ये भी पूछ सकता है भाई कि सिंधु, झेलम और चिनाब नदी के कितने प्रतिशत पानी का केवल भारत प्रयोग कर सकता है? तो 20% पानी का प्रयोग केवल भारत कर सकता है। अब देखिए सिंधु या इंडस, तो सिंधु आप लोगों को ट्रिक से कैसे याद रखना है। देखिए सिंधु और यहाँ पर है मानसरोवर झील, ठीक है, और मानसरोवर झील के पास भी सानो ख्याबाद। तो आपसे बस इतना आएगा, सिंधु कहाँ से? तिब्बत में मानसरोवर झील के पास से, ठीक है। तो सिंधु है ये, सिंधु का मतलब साधु। अब भाई जो साधु होगा दोस्तों उसका क्या, उसका मान सम्मान यानी मानसरोवर। देखिए जो साधु होगा उसका मान सम्मान तो बनता है भाई, मान सम्मान करना चाहिए साधुओं का। तो इस टाइप से आप इसे याद रख सकते हैं, सिंधु यानी साधु, और साधु का क्या होना चाहिए? मान सरोवर यानी मान सम्मान भाई होना जरूर चाहिए। अगला देखिए दोस्तों, अगली नदी है रावी, और रावी नदी ये दोस्तों इसका उद्गम स्थान है कांगड़ा जिले के रोहतांग दर्रे से, ठीक है। रावी और कांगड़ा जिले के रोहतांग दर्रे के पास से दोस्तों ये उत्पन्न होती है। और मिलान या फिर इसका दोस्तों आ, क्या बोलते हैं उसे, संगम कहाँ पर है? चेनाब नदी में है, ठीक है। इसकी कुल लंबाई 750 किलोमीटर है, ठीक है। देखिए रावी का पौराणिक तथा वैदिक नाम परुष्णी या इरावती भी है, तो आप इसे याद रख सकते हैं। पाकिस्तान के पंजाब में प्रवेश करने से पहले रावी पाकिस्तानी सीमा के साथ करीब 80 किलोमीटर तक बहती है, तो ये पॉइंट भी आपको याद रखना है। अब नदी है दोस्तों रावी, और यहाँ पर है कांगड़ा जिले के रोहतांग दर्रे, तो आपको बस इतना मिलेगा, रोहतांग दर्रे से निकलती है कौन सी? रावी नदी। रावी यानी राव, देखिए राव की बात आ रही है। अब जब आप किसी को अपना रौब दिखाओगे, रौब, तो वो क्या हो जाएगा? तंग यानी तंग। जब आप बार बार किसी को अपना रौब दिखाओगे तो वो क्या हो जाएगा? तंग हो जाएगा भाई, ठीक है। तो रोहतांग, इस टाइप से आप इसे याद रख सकते हैं। अगला देखिए व्यास नदी दोस्तों रोहतांग दर्रे के पास व्यास कुंड से उत्पन्न होती है। तो ट्रिक पहले आप सुन लीजिए, व्यास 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 कुंड, ठीक है। और आप लोगों को पता होगा रोहतांग, तो आप लोगों को कभी ये भी मिल सकता है कि व्यास नदी कहाँ से, रोहतांग दर्रे से निकलती है, ठीक है। और रोहतांग वैसे एक्चुअली में मेन लोकेशन है इसकी व्यास कुंड, ठीक है, ये भी मिल सकता है ऑप्शन में आपको, या फिर ऐसा मिल जाएगा कि जो व्यास नदी वो कहाँ से निकलती है, रोहतांग दर्रे से। तो व्यास, देखिए जब प्यास, व्यास से याद रखिए प्यास, प्यास आपको लगेगी तो फिर कैसे हो जाएंगे आप, तंग हो जाएंगे पानी के लिए, ठीक है। प्यास लगेगी तो फिर कैसे हो जाते हैं, कुछ तंग से हो जाते हैं। और अगर व्यास कुंड मिले तो फिर सीधा आपको रखना ही है याद। और समुद्र तल से इसकी ऊंचाई कितनी है, लगभग तैंतालीस सौ तीस मीटर दोस्तों ऊंचाई है इसकी। और ये इसका संगम कहाँ है, सतलज नदी में दोस्तों ये मिल जाती है। देखिए इसकी कुल लंबाई 470 किलोमीटर है। देखिए व्यास कुल्लू घाटी से बहती हुई धौलाधार पर्वत को पार कर पंजाब के मैदान में पहुंचती है। व्यास नदी का पौराणिक नाम अर्जिकिया या विपाशा है। तो आपसे पूछ सकता है कि विपाशा किसका पुराना नाम है, तो व्यास नदी का, ठीक है। एक पौराणिक नाम है अर्जिकिया और विपाशा। देखिए देश में व्यास नदी जल विवाद काफ़ी पुराना है। यह पंजाब और हरियाणा के बीच व्यास नदियों के अतिरिक्त पानी के बंटवारे को लेकर मुकदमा दोस्तों सालों से अदालत में है। तो ये मुकदमा ये सालों से अदालत में भी चल रहा है इन नदियों की अतिरिक्त पानी के दोस्तों हिसाब किताब को लेकर। तो आपको पता लग गया ये नदी भी आपकी दोस्तों हो गई कंप्लीट। अगला देखिए झेलम, और झेलम का दोस्तों उद्गम है, ठीक है, कश्मीर के बेरीनाग और शेषनाग झील से दोस्तों ये उत्पन्न होती है और इसका संगम है चिनाब नदी में। इसकी कुल लंबाई 724 किलोमीटर है और भारत में दोस्तों ये 400 किलोमीटर है। देखिए अब आप कहोगे कि भाई इनका हमको क्यों नहीं बताया, ठीक है। ये ऐसी नदी थी दोस्तों जो भारत के बाहर से जाती हैं, जो भारत में प्रवेश नहीं करती हैं, ठीक है। इनके बारे में थोड़ा आप सभी को जान लेना है। तो देखिए ये जो झेलम नदी है ये 724 किलोमीटर भारत में बहती है और लगभग चार सौ सॉरी सात सौ चौबीस किलोमीटर की कुल लंबाई है और भारत में 400 किलोमीटर तक बहती है। और ये श्रीनगर में दोस्तों झेलम में शिकारे दोस्तों चलाए जाते हैं, ठीक है। श्रीनगर में झेलम में शिकारें, ठीक है, और वो चलाए जाते हैं यहाँ पर शिकारें वगैरह, शिकार वगैरह चला लेते हैं, यहाँ पर शिकार कर लेते हैं झेलम में। देखिए झेलम, अब झेलम में आप याद रखना झेल, भाई झेलना किसका, नाग। जब बैरी नाग खाएगा, बैरी होता है नाग तो आदमी का, बैरी नाग खाएगा तो उसका जो डंक है ना वो झेलना काफ़ी कठिन हो जाएगा, शेष नाग हो या बैरी नाग, ठीक है भाई। ये जब नाग खाएगा तो भाई उसका डंक तो झेलना कैड़ा पड़ेगा, थोड़ा इस टाइप से आपको याद रखना है।
अगला है दोस्तों यमुना नदी, और यमुना नदी है बंदरपुंछ के पश्चिमी ढाल पर स्थित यमुनोत्री हिमनद से। तो आपको ट्रिक बताने की जरूरत नहीं है कहाँ से यमुनोत्री हिमनद से है यमुना नदी का उद्गम, और समुद्र तल से इसकी ऊंचाई है कितनी, तिरसठ सौ सोलह मीटर। देखिए अब ये मिलान कहाँ पर है इसका, ये सभी नदी गंगा, यमुना, ठीक है, और आपकी सरस्वती, ये कहाँ पर मिलती हैं दोस्तों जाकर, ये प्रयाग इलाहाबाद में मिलती हैं, ठीक है। देखिए इसकी कुल लंबाई कितनी है तो तेरह सौ पिछहत्तर किलोमीटर है। इसकी सहायक नदियां हैं चंबल, बेतवा, कैन, ठीक है, हिंडन, शारदा। देखिए गंगा की सबसे महत्वपूर्ण उप, उपनदी कौन सी है, यमुना है। तो आपको पूछ सकता है गंगा की उप, दूसरी महत्वपूर्ण उपनदी कौन सी है, नाम क्या है उसका, यमुना। देखिए यमुना नदी 800 किलोमीटर तक गंगा के समांतर यानी पैरेलल चलती है, ठीक है, तो आपसे ये भी पूछ सकता है। और ये गंगा की सबसे बड़ी सहायक नदी भी है। अगला है दोस्तों चंबल, और चंबल नदी का उद्गम है दोस्तों जानापाव पहाड़ी से, मऊ के पास में है, मध्य प्रदेश में, ठीक है। चंबल, चंबल से याद रखिए चप्पल। अब चप्पल क्या, चप्पल पाँव में जाना पाँव, भाई चप्पल जो है जाना पाओ, पाँव में पहन कर जानी है, ठीक है, जाना पाओ, ठीक है, तो चप्पल बिना मैं जाना पाऊँ, या फिर इस टाइप से भी याद रखते हैं सकते हैं भाई, चप्पल जो है ना वो पाँव में पहर कर ही जाना भाई, बिना पहरे नहीं जाना, ठीक है। चलिए उत्तर प्रदेश के इटावा से 38 किलोमीटर दूर यमुना नदी में इसका मिलान है, संगम है, ठीक है। इसकी कुल लंबाई 1050 किलोमीटर है। देश के सबसे गहरे खड्डों का निर्माण करती है कौन सा, यमुना नदी, ठीक है, तो आप याद रखिएगा। इसकी सहायक नदियां काली नदी, सिंध, पार्वती, ठीक है, सिप्ता और बनारस हैं, तो आप यहाँ से याद रख सकते हैं, ठीक है। चंबल, ये हो गई है दोस्तों आपकी कंप्लीट। अगला देखिए रामगंगा, रामगंगा नदी का दोस्तों उद्गम कहाँ पर है, नैनीताल के पास में हिमाचल श्रेणी का दक्षिणी भाग, तो नैनीताल, और ये है रामगंगा। ट्रिक से कैसे याद रखना है, देखिए रैली, सॉरी नैनी की जगह आपको याद रखना है मैली, ठीक है, और यहाँ पर है रामगंगा, राम तेरी गंगा मैली हो गई यानी नैनी हो गई, ठीक है, तो रामगंगा यानी नैनीताल के पास है हिमाचल, हिमालय श्रेणियों का दक्षिणी भाग, ठीक है। देखिए अब इसका मिलान पूछ सकता है आपसे, कन्नौज के पास गंगा नदी में यह मिल जाती है जाकर रामगंगा। इसकी कुल लंबाई छह सौ छियानवे किलोमीटर है। देखिए ये खोन जो है इसकी प्रमुख सहायक नदी है, ठीक है। तो खोन इसकी प्रमुख सहायक नदी है। अगला देखिए शारदा या काली नदी, और ये कुमाऊं हिमालय का दोस्तों मिलान हिमनद है, वहाँ से निकलती है, ठीक है। कुमाऊं हिमालय का मिलान हिमनद है शारदा या काली नदी, वहाँ से ये दोस्तों ये निकलती है। और ये मिलती किस में है? बहराम घाट के पास घाघरा नदी में मिल जाती है, ठीक है। इसकी कुल लंबाई कितनी है? 602 किलोमीटर है। और इसकी सहायक नदियाँ कौन सी हैं शारदा या काली नदी की? तो इसकी सहायक नदियाँ हैं शर्मा, लिसार, सरवू या पूर्वी रामगंगा और चौकिया, ये इसकी सहायक नदियाँ हैं दोस्तों शारदा या काली नदी की। अब इसका उद्गम कहाँ है? कुमाऊं हिमालय का मिलान हिमनद, ठीक है। तो आपको थोड़ा इससे ऐसे याद रख लेना है, कुमाऊं हिमालय का मिलान हिमनद, और वहाँ से निकलती है शारदा या काली नदी। अगला देखिए घाघरा नदी, ये दोस्तों नेपाल में तकलाकोट से सैंतीस किलोमीटर उत्तर पश्चिम में कहाँ से निकलती है? मपसातुंग हिमानी से, ठीक है, मपसातुंग हिमानी से ये निकलती है। और ये मिलती कहाँ पर है? सारण और बलिया जिले की सीमा पर दोस्तों गंगा नदी में मिल जाती है। इसकी कुल लंबाई एक हज़ार अस्सी किलोमीटर है, ठीक है। और घाघरा नदी के बारे में खास बातें याद रखिए, शिवालिक को पार करते समय शीश पानी नाम का एक सौ आठ मीटर गहरे खड्डे का निर्माण ये करती है, शीश पानी नाम का है। चौकिया और छोटी गंगा इसकी सहायक नदियां हैं। अब देखिए ट्रिक से आपको याद रखना है घाघरा, और यहाँ पर है नेपाल में तकलाकोट से सैंतीस किलोमीटर उत्तर पश्चिम में मपसा तुंग हिम, मतलब हिमानी से। देखिए घाघरा और यहाँ पर है मपसा तुंग, तो यहाँ पर तुंग, देखिए जब आपको घाघरा वगैरह पहन लेगी कोई लेडीज तो वो कैसी हो जाती है? तुंग, यानी तंग सी हो जाती है, ठीक है। तो मपसा तुंग से निकलती है तो दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पर आप इसे याद रख सकते हैं इस टाइप से। जब कोई लेडीज घाघरा पहन लेगी तो वो कैसी हो जाएगी? तुंग, यानी तंग सी हो जाएगी। अगला देखिए अब आप सभी यहाँ से इसे आसानी के साथ याद रखिए, गंडक नदी है और ये नेपाल से दोस्तों ये निकलती है, ठीक है। और पटना के पास ये किस में मिल जाती है दोस्तों? पटना के पास गंगा नदी में इसका मिलान है। और भारत में कुल लंबाई है 425 किलोमीटर। देखिए नेपाल में शालीमार और मैदानी भाग में नारायणी नाम से ये जानी जाती है। और इसकी जो सहायक नदियां हैं काली, गंडक, ठीक है, और त्रिशूली गंगा दोस्तों इसकी सहायक नदी हैं। इस नदी में मिलने वाले गोल गोल पत्थरों को दोस्तों शालिग्राम कहा जाता है, ठीक है। तो आपको यहाँ से इसे याद रखना है। अब ये है गंडक नदी और ये है दोस्तों नेपाल। गंडक से याद रखिए गेंडा और गेंडा नापाल, भाई गेंडा नापाल, क्योंकि गेंडा जो है वो खतरनाक होता है तो सभी मना कर रहे हैं भाई गेंडा नापाल, ठीक है। तो इस टाइप से आपको याद रखना है। अगली नदी देखिए दोस्तों कोसी नदी, और ये है गोसाईनाथ के छोटी दोस्तों जो पहाड़ी है उसके उत्तर में। और इसका दोस्तों मिलान कहाँ पर है? कारगोल के दक्षिण पश्चिमी गंगा नदी में दोस्तों ये मिल जाती है और इसकी कुल लंबाई 730 किलोमीटर है और इसकी मुख्य धारा अरुण नदी है। खास बात इसकी यह है कि इसकी जो मुख्य धारा है ना वो अरुण नदी है। इसकी सहायक नदियाँ कौन कौन सी हैं? यारू, सोनकोसी, तामूर कोसी, लीखू, दूध कोसी और भोट कोसी। चलिए ये आप इसके बारे में डिटेल याद रखिएगा। अब है कोसी नदी और ये है गोसाईनाथ, गोसाई और ये है कोसी। देखिए गो और साई यानी गाय को और साई यानी भगवान को कभी कोसना नहीं चाहिए, तो कोसी यानी गोसाई, गाय को किसको, साई को कभी भी कोसना नहीं चाहिए। ठीक है, तो इस टाइप से आप याद रख सकते हैं। ठीक है जी, आपकी नदी हो गई है थर्टी नंबर कंप्लीट। फोर्टीन नंबर देखिए अब आप, सोन नदी है और ये है दोस्तों अमरकंटक की पहाड़ी। तो ट्रिक में यहाँ पर आप सभी को बता देता हूँ, सोन यानी जब सोना मिल जाएगा तो वो कैसा हो जाएगा, अमर। अरे वो तो अपने आप को मरा हुआ समझेगा ही नहीं। ठीक है, अब वैसे आप याद रखिए एक तरीका और है इसका, सोन यानी सोना और ये है अमर। ठीक है, तो जब आदमी सो जाएगा कुछ खा पी के तो वो क्या समझेगा, अमर के समान ही हो जाता है। और वैसे आपको पहली वाली ट्रिक अच्छे से याद रखनी है, वो किस प्रकार की, सोन से यानी सोना, अगर सोना किसी को मिल जाएगा वो क्या समझेगा अपने आप को, अबे अमर यानी अमर ही समझेगा वो तो। ठीक है, और ये उद्गम कहाँ से है दोस्तों इसका, अमरकंटक की पहाड़ी से। ये मिलान कहाँ पर है, पटना के पास गंगा नदी में सोन नदी मिल जाती है और इसकी कुल लंबाई 780 किलोमीटर है। इसका उद्गम नर्मदा के पास से होता है। ठीक है, इसकी खास बात क्या है, इसका उद्गम नर्मदा नदी के पास से होता है। अगली नदी है दोस्तों ब्रह्मपुत्र नदी। ठीक है, ये ब्रह्मपुत्र नदी है। ठीक है, तो ब्रह्मपुत्र नदी है अगली, तिब्बत में मानसरोवर झील के पास से 80 किलोमीटर की दूर पर स्थित दोस्तों हिमानी पर दोस्तों इसका उद्गम है। इसकी समुद्र तल से कुल ऊंचाई कितनी है तो इक्यावन सौ पचास मीटर है। ठीक है, और तिब्बत में मानसरोवर झील से ये निकलती है। तो ब्रह्मपुत्र और ये है मानसरोवर। देखिए जो ब्रह्मा का पुत्र होगा, ठीक है, चाहे ब्रह्मा हो या ब्रह्मा का पुत्र, उनका क्या होगा, उनका मान सम्मान यानी मानसरोवर। देखिए उनका तो मान सम्मान होता ही है क्योंकि वो क्या है, वो गॉड हैं, भगवान हैं। ठीक है, और दोस्तों ये गिरती कहाँ पर है, बंगाल की खाड़ी में। इसकी कुल लंबाई कितनी है, उनतीस सौ किलोमीटर। भारत में 916 किलोमीटर तक ब्रह्मपुत्र नदी बहती है। ठीक है, और यहाँ से आपको ये याद रखना है, इसे तिब्बत में सांगपो भी बोलते हैं या सांपू भी बोलते हैं और असम में दिहांग भी कहा जाता है। ठीक है, इसे तिब्बत में सांपू और असम में दिहांग नदी भी कहते हैं। इसकी सहायक नदियाँ कौन कौन सी हैं ब्रह्मपुत्र की, तो वो है डिबोंग, लोहित, सेसरी, नोवा, दिहांग, धनसीरो, तीस्ता और जिजराम आदि दोस्तों इसकी सहायक नदियां हैं। अगली नदी देखिए विंध्याचल पर्वत श्रेणी में, ठीक है, किसका उद्गम है? नर्मदा नदी का। अब आपसे पूछेगा नर्मदा नदी कहाँ से निकलती है, तो अमरकंटक नामक स्थान से निकलती है। और देखिए यहाँ पर आपको ट्रिक से कैसे याद रखना है, ना मरदा यानी ना मरा, अब ना मरा तो क्या है फिर वो अमर है, ठीक है। नर्मदा यानी ना मरा, भाई ना मरा, ना मरा तो फिर क्या है वो अमर है, यानी कि अमरकंटक नामक स्थान से निकलती है। और समुद्र तल से ऊंचाई कितनी है? एक हज़ार सत्तावन किलोमीटर। और गिरने का स्थान है दोस्तों खंबात की खाड़ी। इसकी कुल लंबाई तेरह सौ बारह किलोमीटर है, ठीक है। और यहाँ से इसके बारे में खास बात ये याद रखनी है आपको, जबलपुर में भेड़ा घाट, ठीक है, कंपास कपिलधारा जलप्रपात का ये निर्माण करती है, ठीक है। जबलपुर में भेड़ा घाट कंपास कपिलधारा जलप्रपात का निर्माण करती है और यह डेल्टा के बजाय एक्सुअरी बनाती है, ठीक है। तो डेल्टा, डेल्टा के दोस्तों बजाय क्या बनाती है? एक्सुअरी बनाती है, एक्सुअरी। अगला देखिए, अगली है दोस्तों ताप्ती नदी। और ताप्ती नदी है दोस्तों मध्य प्रदेश के बैतूल जिले से। अब देखिए ताप्ती, ठीक है, और ये है दोस्तों मध्य प्रदेश के बैतूल जिले से ये निकलती है और सूरत के पास खंभात की खाड़ी में दोस्तों ये मिल जाती है। इसकी कुल लंबाई सात सौ चौबीस किलोमीटर है। अब यहाँ से इसके बारे में खास बात आपको ये याद रखनी है, इसकी सहायक नदी पूर्णा नदी है और ये डेल्टा के बजाय ये भी क्या बनाती है? एक्चुअरी बनाती है, ठीक है। <clears throat> अब यहाँ पर है ताप्ती और यहाँ पर है मध्य प्रदेश के बैतूल जिले से, तो बैतूल और ये है ताप्ती। देखिए ताप्ती, अब कोई कौन तापती रहेगी? बेतूल, यानी कि बेफजूल की जो लोग रहते हैं ना, बेतूल यानी बेफजूल। अब बेफजूल के तो लोग क्या करते हैं भाई, तापते रहते हैं वो तो, ठीक है। ठंड पड़ रही है, बेफजूल की ताप रहे हैं, कोई काम ही नहीं है, ठीक है। अगला देखिए महानदी, और महानदी दोस्तों निकलती है छत्तीसगढ़ के रायपुर जिले में सिंहवा पहाड़ी से, ठीक है। सिंहा के पास दोस्तों ये निकलती है, सिंहवा पास से महानदी। देखिए आप लोग ट्रिक से इसे याद रखिए, महा, महावड़ पकड़िए और यहाँ पर सेवा, ठीक है। तो महान कौन थे? तो महान थे शिवा यानी शिव, ठीक है, महान शिवा यानी महान शिव थे, ठीक है। और इसके गिरने का स्थान बंगाल की खाड़ी। इसकी कुल लंबाई अठारह सौ पंद्रह किलोमीटर। इसकी सहायक नदियां दोस्तों कौन सी हैं? ब्राह्मणी और वैतरणी, ठीक है, महानदी की सहायक नदियां हैं। और यहाँ से इसके बारे में बस आपको यही चीज़ याद रखनी है। अगला देखिए, अगली है सिपना नदी। और दोस्तों ये निकलती है मध्य प्रदेश के इंदौर जिले की ककरी बड़री नामक पहाड़ी से, ठीक है। सिपरा कहाँ से? ककरी बड़री नामक पहाड़ी से ये सिपरा नदी निकलती है, ठीक है। अब यहाँ से आपको देखिए ट्रिक से याद रखना, छिपरा यानी छिपरा, सिपरा यानी छिपरा। अब है छिपरा कहाँ? पहाड़ी में, ठीक है। <clears throat> बिल्कुल पहाड़ी में छिप रहा, बाहर निकालो उसको, ठीक है। ककरी बढ़ रही पहाड़ी में, कहाँ पर बढ़ रही, कहाँ पर छिप रही, वो कहाँ पर बढ़ रही थी? तो वो बढ़ रही थी पहाड़ी में, ठीक है। आप याद रखिएगा इसे, मध्य प्रदेश के इंदौर जिले के ककरी बड़री नामक पहाड़ी में कहाँ पर बढ़ रही वो? तो वो बढ़ रही थी, छिप रही थी, ठीक है, और वो पहाड़ी में जाकर बढ़ गई थी। तो इस टाइप से आपको याद रख लेना है। देखिए मिलान कहाँ पर है? सिप्रा का चंबल नदी में मिलती है। इसकी कुल लंबाई 560 किलोमीटर है और इसके बारे में आपको जानना है। इसके किनारे उज्जैन का विख्यात, ठीक है, इसके किनारे उज्जैन का विख्यात महाकालेश्वर मंदिर है, जहां हर बारह साल के बाद कुंभ मेला लगता है। कुल चार जगह पर कुंभ मेला लगता है। अगली नदी देखिए माही नदी, और माही नदी मध्य प्रदेश के धार जिले में महद झील से निकलती है, ठीक है, कहाँ से? महद झील से। देखिए आपको ऐसे ट्रिक से याद रखना है, माही माही और माही जो है ना महद यानी बेहद, ठीक है, महद यानी कि बेहद। अब बेहद कैसी है माही? माही बेहद खूबसूरत है, क्या कहने माही की, ठीक है। धार जिले के महद जिले से निकलती है बेहद, ठीक है, बेहद है कौन? बेहद माही। माही कैसी है? बिल्कुल बेहद खूबसूरत है, ठीक है, और ऐसी धार है उसमें कि बस क्या कहने, ठीक है। ये दोस्तों खंबात की खाली में जाकर मिल जाती है। इसकी कुल लंबाई पाँच सौ पचासी किलोमीटर है। और इसके बारे में खास बात याद रखनी है माही के बारे में, इस नदी पर बजाज सागर बांध बनाया गया है, ठीक है। तो बजाज सागर बांध किस नदी पर है? माही नदी पर है। अगला देखिए लूनी नदी, और लूनी नदी का दोस्तों उद्गम है अजमेर जिले में स्थित नाग पहाड़ी से, ठीक है, नाग पहाड़ी से। अब आपको ट्रिक से कैसे याद रखना है, लूनी यानी कि लुंगी। अब लुंगी पहन रखी थी, नाग निकल आया, ठीक है। नाग कहाँ पर निकल आया? गांव में निकल आया नाग, और फिर क्या हुआ? पहाड़, ठीक है। नाग निकल आया और नाग को देखकर कहाँ चढ़ गया? अब पहाड़ पर चढ़ गया, खंबे पर चढ़ गया। लूनी लुंगी पहन रखी थी, नाग निकल आया, नाग निकलता देखा तो फिर कहाँ चढ़ गया? पहाड़ पर चढ़ गया, ठीक है। तो अजमेर में स्थित नाग पहाड़ से निकलती है लूनी नदी और गिरती कहाँ पर है? कच्छ के रण में, ठीक है। कहाँ पर गिरती है? कच्छ के रण में। इसकी कुल लंबाई 320 किलोमीटर है और इसके बारे में खास बात आपको ये याद रखनी है, यह एक नमकीन नदी है, ठीक है, नमकीन नदी है। यह नदी थार मरुस्थल में लुप्त हो जाती है, तो गायब हो जाती है लूनी नदी थार मरुस्थल यानी कि राजस्थान में, ठीक है। अजमेर कहाँ है? राजस्थान में है। अगली नदी है दोस्तों सोम नदी। सोम नदी का उद्गम कहाँ पर है? उदयपुर जिले में बीछा मेंढा पर, ठीक है, सोम नदी बीछा मेंढा पर। अब यहाँ से देखिए ट्रिक से कैसे याद रखना है, सोम, सोम से यानी शाम, ठीक है, सोम से शाम, अब शाम हो गई खेत पर, ठीक है, काम करते करते खेत पर शाम होगी तो अब कह रहे हैं बिछा मेड़ा पे, ठीक है ना, बिछा मेंढे पे यहीं बिछा, यहीं सोएंगे हम। मेंढा कहते हैं दोस्तों जो बीच में दो खेतों के बीच में जो एक पतली सी मतलब कतार जो रहती है, ठीक है, उसे कहते हैं मेंढा। तो सोम होगी खेत में ही, अब आप कह रहे हैं आपस में अब यहीं बिछा, यहीं बिछा मेंढे पे, ठीक है। तो इस टाइप से दोस्तों आपको याद रख लेना है, ठीक है। उदयपुर जिले में बीछा मेड़ा पर दोस्तों स्थित है सोम नदी, और बपेश्वर के पास माही नदी में दोस्तों इसका मिलान है, ठीक है। और इसके बारे में खास बात आपको ये याद रखनी है, जोखम, गोमती और सारनी इसकी सहायक नदियां हैं सोम नदी की। नेक्स्ट देखिए दोस्तों साबरमती नदी, और साबरमती नदी का उद्गम है उदयपुर जिले में अरावली पहाड़ी यानी अरावली पर्वत पर स्थित जय समुद्र झील पर, साबरमती, ठीक है। अब देखिए मती, साबरमती, जाकी मती अच्छी होगी वो कैसा होगा, जय समुद्र, ठीक है। जाकी मती अच्छी होगी तो वो क्या करेगा दोस्तों, वो समुद्र में भी अपनी जय जयकार करा लेगा, ठीक है, जय समुद्र। देखिए दोस्तों इसका उद्गम कहाँ पर है, उदयपुर जिले में अरावली पहाड़ी पर स्थित जय समुद्र झील पर, और गिरती कहाँ पर, खंबात की खाड़ी में। इसकी कुल लंबाई साबरमती नदी की तीन सौ इकहत्तर किलोमीटर है। और एक बड़ी खास बात इसके बारे में यह है कि इसे बेड़च, ठीक है, इसे बेड़च नदी भी कहा जाता है। अगली नदी है दोस्तों कृष्णा नदी, और कृष्णा नदी निकलती है महाबलेश्वर के पास पश्चिम घाट पहाड़ी से। तो आपको याद रखना है कि कहाँ से निकलती है कृष्णा नदी, महाबलेश्वर से। देखिए कृष्ण, अब जो कृष्ण थे वो कैसे थे, महाबलेश्वर यानी कि महाबलशाली थे, और उन्हें क्या कहते थे, ईश्वर कहते थे। तो कृष्णा नदी महाबलेश्वर के पास पश्चिमी घाट से निकलती है। इसके बारे में खास बात आपको याद रखनी है कि इसकी ऊंचाई समुद्र तल से तेरह सौ सैंतीस किलोमीटर है, और तुंगभद्र, मूसी, अमरावती, भीमा, कोयना, पंचगंगा आदि इसकी दोस्तों प्रमुख सहायक नदियां हैं। अगली नदी है दोस्तों गोदावरी। अब गोदावरी नदी का दोस्तों उद्गम है महाराष्ट्र के नासिक जिले में एक पहाड़ी से। गिरती कहाँ पर, बंगाल की खाड़ी में। कुल लंबाई कितनी है इसकी, चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर है। और आप एक ही बात याद रखिए गोदावरी नदी के बारे में, इसे वरद गंगा भी कहते हैं, ठीक है। प्रवा, प्रवरा, पुराना, मंजरा, बैनगंगा आदि दोस्तों इसकी सहायक नदियां हैं। अब बात चलिए गोदावरी नदी की, तो गोदावरी, अब गोद गोदावरी और यहाँ पर है महाराष्ट्र के नासिक, नासिक, अबे नासिक कहाँ पर, गोदावरी यानी गोद में जाना नासिक। गोदावरी में आपको वर्ड पकड़ना है गोद, अब गोद में जाना नासिक, अरे यार वैसे ही काम चला ले, गोद में जाना नासिक। देखिए PUBLIC CARRIER यूट्यूब चैनल की तरफ से मैं विनोद आप सभी को ये ट्रिक प्रोवाइड करा रहा हूँ, तो PUBLIC CARRIER यूट्यूब चैनल को दोस्तों बिल्कुल सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।
अगला दोस्तों देखिए कावेरी नदी, और कावेरी नदी का दोस्तों उद्गम है कर्नाटक के कुर्ग जिले में स्थित ब्रह्मगिरी की पहाड़ियाँ। अब ट्रिक से पहले इसे आप याद रखिए, ब्रह्मगिरी की पहाड़ियों से निकलती है कावेरी। देखिए ब्रह्म यानी ब्रह्म का वेरी, अब ब्रह्म का वेरी कोई नहीं बनेगा, ठीक है। ब्रह्म का वेरी, बैरी का मतलब होता है दुश्मन, अब ब्रह्म का मतलब ब्रह्मा, अब ब्रह्मा जी से कोई बैर करके क्या मरेगा क्या, ठीक है। तो का बेरी, किसका बैरी, ब्रह्मा का बैरी बनेगा तो कोई मरेगा क्या, वो क्या कर देंगे कुर्ग, यानी थोड़ी देर में उड़ा देंगे कुर्ग मुर्ग फुर्ग वुर्ग से, ऐसा ही, ठीक है। कहाँ पर गिरती है, बंगाल की खाड़ी में। इसकी कुल लंबाई 800 किलोमीटर है और समुद्र तल से दोस्तों इसकी ऊंचाई है 1341 किलोमीटर। और इसे दोस्तों दक्षिण भारत की गंगा के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। कावेरी को किसकी, दक्षिण भारत की गंगा के नाम से भी जाना जाता है। और शिव समुद्रम जलप्रपात श्रीरंगमपट्टनम की उपस्थिति इसका महत्व दोस्तों दोस्तों बढ़ा देती है, ठीक है। तो आपको ये भी पूछ सकता है कि शिव समुद्रम जलप्रपात किस नदी पर है, कावेरी नदी पर है, ठीक है। चलिए अगली नदी दोस्तों तुंगभद्रा नदी, और इसका उद्गम है कर्नाटक के पास पश्चिमी घाट पहाड़ी की गंगा मूल की चोटी तुंगा, और पास में ही दोस्तों कांडूर से भद्रा नदी का उद्गम है। तो अलग अलग हैं दोस्तों, तुंग और भद्रा दो है ये। कर्नाटक के पास पश्चिमी पहाड़ की गंगा मूल चोटी से निकलती है तुंगा, और उसके पास से ही कांडूर से निकलती है दोस्तों भद्रा नदी। तो इस टाइप से आपको याद रखना है तुंगभद्रा का निकलने का स्थान। मिलान कहाँ पर है, कृष्णा नदी में ही दोनों मिल जाती हैं। इसकी कुल लंबाई कितनी है, 331 किलोमीटर है। और कुमुदवती, वर्धा, हिंद आदि दोस्तों इसकी प्रमुख सहायक नदियां हैं, ठीक है। यहाँ से याद हो गया तुंगभद्रा, और यहाँ पर तुंग और भद्रा ये कहाँ से निकलती है, देखिए तुंग निकलती है कर्नाटक के पास पश्चिमी घाट की गंगा मूल चोटी से, ठीक है। अब तुंग यानी तू, तू गंगा मूल, ठीक है भाई, तू बिल्कुल जो गंगा है ना हमारी, तू बिल्कुल हमारा मूल आधार है हमारे देश का, ठीक है। और भद्रा, और भद्रा कहाँ से निकलती है, कांडूर, ठीक है। भद्रा, भद्र बोलोगे तो क्या होगा, कांडूर, कुछ ऐसा वर्ड है ना, भद्रसाई कांडूर, ठीक है। आपस में बोलते रहते हैं ना कांडूर मांडूर कुछ ऐसा करके, तो आपको थोड़ा इस टाइप से याद रख लेना है। अगला देखिए पेन्नार या फिर पेरियार, तो दोस्तों ये निकलती है पेन्नार झील, सॉरी पेन्नार नदी, झील नहीं है, झील ही क्यों याद आ रही है ये। पेन्नार नदी कहाँ से निकलती है, कर्नाटक की नंदी दुर्ग पहाड़ी से। देखिए पेरियार नहीं है, पेरियार नीचे है, तो ये पेन्नार है, ठीक है। पेन्नार कहाँ से निकलती है, कर्नाटक की नंदी दुर्ग पहाड़ी से। देखिए यहाँ पर आपको एक ट्रिक याद रखना है, पेन्नार, पेन्नार में वर्ड पकड़ना नार, नार मिस होती है नारी, और नारी दोस्तों ज़्यादातर क्या करती है? नाटक, नाटक ही करती रहती हैं, ठीक है। और किसके? नंद दुर्ग, यानी नंद से अपनी से क्या करती रहती है? नाटक सही करती रहती हैं। तो इस टाइप से थोड़ा आप याद रखिएगा, ठीक है। कोई भी बुरा ना माने, देखिए समझाने की कोशिश आप सबको कर रहा हूँ मैं, ठीक है। ये बंगाल की खाड़ी में दोस्तों ये मिलती है। इसकी कुल लंबाई पाँच सौ सत्तानवे किलोमीटर है। और यहाँ से एक बात इसके बारे में याद रखनी है, पेन्नार के बारे में, पापाधनी और चित्रावती इसकी प्रमुख सहायक नदियां हैं। अगला देखिए उनतीसवीं नदी है दोस्तों दक्षिणी टोंस, और दक्षिणी टोंस कहाँ से निकलती है? कैमूर पहाड़ियों में स्थित, ये निकलती है दोस्तों तमसा कुंड जलाशय से, दक्षिणी टोंस, ठीक है। ये है तमसा कुंड। टोंस देखिए यहाँ से आपको याद रखनी है टोंस, यानी टोंस यानी स्टोन्स, स्टोन्स मीन्स क्या होता है? पत्थर। पत्थर कहाँ पर मिलते हैं? कुंड में, ठीक है। टोंस से आपको याद रखना स्टोन्स, स्टोन्स होते हैं पत्थर, और पत्थर कहाँ मिलते हैं दोस्तों? तमसा यानी कुंड में मिलते हैं पत्थर तो, ठीक है। देखिए ये इसका मिलान कहाँ पर है? सिरसा के पास गंगा नदी में मिल जाती है। कुल लंबाई इसकी दो सौ पैंसठ किलोमीटर है। और इसके बारे में खास बात यह है, यह दोस्तों इस पर बिहार प्रपात स्थित है। तो बिहार प्रपात किस नदी पर स्थित है? दक्षिणी टोंस पर। अगली दोस्तों पेरियार नदी, देखिए प्यार प्यार पेरियार पेरियार, ठीक है। तो इसका उद्गम कहाँ से है? पेरियार झील से। और इसके बारे में एक बड़ी बात आपको याद रखनी है, यह नदी केरल में प्रवाहित होती है केवल। अगला है दोस्तों उमियम नदी। उमियम नदी कहाँ पर है? मेघालय की उमियम झील से। तो उमियम, उमियम आपको याद रख लेना है, गिरना का स्थान याद रखना है बंगाल की खाड़ी, अदरवाइज ये आपको खाली कुछ याद रखनी रखना नहीं है। अगला है दोस्तों हुगली नदी, और यह हुगली नदी दोस्तों कहाँ से ये निकलती है? यह गंगा की एक शाखा है जो पश्चिम बंगाल में धुलिया, ठीक है, धुलिया दक्षिण गंगा से अलग होती है, दक्षिण की गंगा से अलग होती है धुलिया में, ठीक है। तो किससे अलग होती है? यह गंगा की एक शाखा है हुगली नदी, और जो पश्चिम बंगाल की धुलिया की दक्षिण गंगा से अलग होती है, और ये बंगाल की खाड़ी में दोस्तों जाकर गिरती है। और इसके बारे में एक बड़ी बात यह है कि जलांगी, ठीक है, जलांगी इसकी प्रमुख सहायक नदी है, किसकी? हुगली की। और अंतिम आपको नदी याद रखनी है दोस्तों बैगाई, और बैगाई निकलती है दोस्तों तमिलनाडु के पास मदुरै से, ठीक है, और बंगाल की खाड़ी में जाकर मिलती है। इसकी कुल लंबाई 228 किलोमीटर तक है। और कुमुम, वर्षानाड, तेवरियार, मंगलार आदि इसकी प्रमुख सहायक नदियां हैं। अब देखिए ट्रिक से कैसे आपको याद रखना है, तमिलनाडु के पास मदुरै से, और ये है बैगाई।
दूरे, अब दोस्तों आप सभी लोगों को पता होगा बगई, बगई का मतलब किसी के बगैर, बगाई, ठीक है, बगैर। अब किसी के बगैर अगर कोई व्यक्ति होगा तो कैसा महसूस करेगा, दूर ही महसूस करेगा। तो इस टाइप से दोस्तों आप सभी को ये जोड़कर याद रख लेना है। तो आपने आसानी के साथ इसमें देखा दोस्तों, नदी, उनका उद्गम, उनकी लंबाई, गिरने का स्थान और उनके बारे में खास बातें। तो मैंने पूरी डिटेल के साथ वो दोस्तों आप सभी को बताया है। कोशिश कीजिएगा कि 102 बार इस वीडियो को देख लें, आपको पूरी डिटेल के साथ में ये सारी चीज़ें रट जाएंगी। फिलहाल के लिए थैंक यू वेरी मच। आप सभी का दिन शुभ हो। Please subscribe my YouTube channel.